ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। विवेकानंद जी प्राय कहा करते थे कि हमें प्रतिदिन अपने ध्यान के प्रारंभ में इस प्रार्थना को करना चाहिए। हजारों वर्षों से करोड़ों लोग हमारे देश में ये प्रार्थना करते आ रहे हैं, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी सुखी हों, विश्व के सभी लोग सुखी रहें, सभी स्वस्थ रहें, सभी शुभ को प्राप्त करें, किसी को कोई दुख प्राप्त न हो। इस प्रकार की वह वैश्विक कल्याण की भावना से ओतप्रोत, वसुधैव कुटुंबकम की भावना से ओतप्रोत इस प्रार्थना को हमें बारंबार करना चाहिए। आज जब हम एक बहुत बड़े संकट के काल से गुजर रहे हैं, समस्त मानव जाति के समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती, एक बहुत बड़ा संकट कोरोना वायरस के रूप में जब आया है, तब हमें ये प्रार्थना बारंबार दोहरानी चाहिए। कल हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री जी ने एक और बात कही कि इस कोरोना वायरस के युद्ध के सामने जो योद्धा हैं, विशेष करके हमारे medical staff, paramedical staff, doctors और पुलिस ऑफिसर्स, सरकारी ऑफिसर्स, जो जो सेवा दे रहे हैं, अपने जीवन की बलि दे रहे हैं, अपने बलिदान दे रहे हैं, त्याग कर रहे हैं, अपने जीवन की भी परवाह नहीं कर रहे हैं, अपने जान को जोखिम में डाल रहे हैं, अपने परिवारजनों को भी वे जान, उनकी जान को भी जोखिम में डाल रहे हैं, उनसे मिल भी नहीं पा रहे हैं, न सो पा रहे हैं, इतना अधिक ये लोग परिश्रम कर रहे हैं, उनके लिए भी हमें अवश्य प्रार्थना करनी चाहिए। और कल जो दो तीन बातें बताई थी प्रधानमंत्री श्री जी ने, बहुत ही महत्वपूर्ण बातें, उस पर हमें रखना याद, हमें उसको याद रखना है। एक तो उन्होंने बोर्ड को रख कर के बताया, कोरोना का मतलब होता है कोई रोड पर न निकले। बारंबार उन्होंने कहा कि घर में रहो, घर में रहो, घर में रहो। एक दिन के लिए जब उन्होंने जनता कर्फ्यू की बात कही थी 22 तारीख को, तो अब हम लोगों ने उसको सफलतापूर्वक पार तो कर दिया।
पर वो तो एक दिन की बात थी। 21 दिन तो बहुत बड़ी बात होती है, परंतु दूसरा कोई उपाय नहीं है। जैसा कि प्रधानमंत्री जी ने बताया कि एक्सपर्ट लोग कहते हैं, जो विशेषज्ञ कहते हैं कहते हैं 21 दिन की साइकिल है, उसको तोड़ना पड़ेगा, कर्व को फ्लैटन करना पड़ेगा। कर्व को फ्लैटन करने का और इस साइकिल को तोड़ने का एकमात्र उपाय है सोशल डिस्टेंसिंग, यह दूरी रखना। दूसरा कोई उपाय नहीं, क्योंकि अभी तक उसकी कोई दवाई भी नहीं मिली है और इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है यह। इसकी सबसे बड़ी जो हमारे सामने समस्या है वो ये है कि ये जो वायरस है बहुत ही तेज़ी से संक्रमित कर रहा है सबको। किसी ने किसी ने ये भी कहा है कि एक मनुष्य यदि उससे संक्रमित होता है और जो पॉजिटिव होता है तो वह पंद्रह दिन के भीतर में बारह करोड़ लोगों को संक्रमित करने की क्षमता रख सकता है। एक को यदि हुआ तो उसी दिन एक दिन में चार हुए, अब ये चार दूसरे दिन चार मल्टीप्लाइड बाई चार सोलह जन को करेंगे, ये सोलह तीसरे दिन चौंसठ हो जाएँगे। ऐसा बढ़ते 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 करोड़ों लोगों को यह वायरस हो सकता है, संक्रमित बहुत जल्दी से हो रहा है। सबसे बड़ी ये समस्या है। और इसीलिए जो प्रधानमंत्री जी ने ठीक ही कहा कि यदि हम ये इक्कीस दिन तपस्या नहीं करते हैं, इक्कीस दिन कठिनाई नहीं झेल लेते हैं, बहुत कठिनाई होगी, सवाल ही नहीं है। इक्कीस दिन घर में बैठना और ये आर्थिक भी हमारा सारा आर्थिक संकट भी बहुत बड़ा इससे उत्पन्न हो जाएगा, ये भी बात सच है। बहुत सारी समस्याएँ होगी, परंतु दूसरा उपाय नहीं है, क्योंकि यदि ये इक्कीस दिन हम तपस्या नहीं करते हैं, घर में बैठे रहने की जो आ, हम लोग घर में बैठे नहीं रहते हैं, तो बाद में फिर हॉस्पिटल के लिए भी हमारे पास हॉस्पिटल जाने का भी समय नहीं होगा, ना हॉस्पिटल के कोई हमारे पास व्यवस्था होगी। क्योंकि जैसा कहा जाता है कि अच्छे अच्छे जो देश हैं इटली के समान, जिनके पास जो स्वास्थ्य जो सेवाएँ हैं सारे विश्व की दूसरे नंबर की है, उनके पास अभी उन लोगों ने घुटने टेक दिए हैं, अभी उनके पास हॉस्पिटल नहीं है, लोगों को जो मरीज लोग हैं उनको रास्ते पर उन्होंने रख दिया है। और केवल छः करोड़ की जनसंख्या, और हमारी जनसंख्या है 130 करोड़, हमारी जो मेडिकल सर्विसेज हैं सारे विश्व में हमारा नंबर एक सौ चौदहवां है। तो सोच लीजिए यदि ये बढ़ जाता है इधर तो क्या स्थिति हो सकती है। तो प्रधानमंत्री जी ने ठीक ही कहा था कि यदि 21 दिन तक हम संभालते नहीं हैं और यदि हमने इसको कंट्रोल नहीं किया 21 दिनों में और फिजिकल डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं किया और अलग नहीं रहे, घर के भीतर में नहीं रहे और हम लोगों ने इनका पालन नहीं किया, तो देश 21 साल पीछे चला जाएगा। ये बिल्कुल बात सच है। इसलिए हमको पूरा एक प्रबुद्ध नागरिक होने के नाते हमें संपूर्ण सहकार देना है, जितनी मुश्किलियां हैं उनको सहन करना है। और इसेंशियल आइटम्स वगैरह की जो बात कही गई है कि भाई जो ज़रूरियात ज़रूरियातमंद ज़रूरियात की जो वस्तुएं हैं जो अवश्य, उसके लिए भी सरकार प्रयत्न करेगी ताकि उसकी कोई शॉर्टेज न हो। ये तो सब करेंगे। तो हमको यह मकान घर के अंदर रहने की जो बात है उसको उसका पालन अवश्य करना पड़ेगा। रामचंद्र जी ने चौदह साल वनवास उन्होंने भोगा, उनकी तो कोई गलती नहीं थी, फिर भी चौदह साल तक उनको वनवास झेलना पड़ा। पांडवों को बारह वर्ष तक झेलना पड़ा वनवास। अब हमको इक्कीस दिन तक वनवास तो नहीं है, घरवास है, घरवास ही करना है। तो इसलिए हमें इसको स्वीकार करना पड़ेगा और जो कुछ भी स्वास्थ्य के नियम हैं उनका पालन करना पड़ेगा। बारंबार साबुन से हाथ धोना वगैरह ये तो करना ही है। और ये जब घर में हम रहते हैं, दूसरी एक बात ये करनी होगी कि हम जब घर में रहते हैं तो हमको बाहर नहीं जाना है। बहुत बड़ी बात कह दी कल प्रधानमंत्री जी ने कि लक्ष्मण रेखा, लक्ष्मण रेखा जब पार किया सीता जी ने तो कितना दुख उनको सहन करना पड़ा, कितना दुख रामचंद्र जी को सहन करना पड़ा, कितना दुख सभी लोगों को सहन करना पड़ा। एक छोटी सी भूल लक्ष्मण रेखा पार करने की। ये लक्ष्मण रेखा जब प्रधानमंत्री जी ने हमको बोल दिए है, घर से जब निकलते हैं तो बाहर हम कितने लोगों से मिलेंगे हमको पता भी नहीं है, किसके किसके भीतर में तभी लक्षण पहले आते भी नहीं है। सबसे बड़ी दूसरी बात बहुत विशिष्टता इसकी है कि जो कोई इससे आक्रांत हो पहले तो पता ही नहीं लगता कुछ दिनों तक। जब बुखार आता है, श्वसन में श्वास लेने में तकलीफ होती, तब हमको लगता है कि शायद ये आ गया, तब तक हमको लगता है हम हम नॉर्मल है, हमको कुछ नहीं हुआ है। और इसीलिए हम एकदम बेफिक्र होकर घूमते रहते हैं और फिर ये हमारे इस, उस वायरस को बहुत फैलाते हैं। तो यदि हम घर के भीतर में रहेंगे तो वो पॉसिबिलिटी कम हो जाएगी। तो हो सके तो भीतर में ही रहें। और जैसे हम लोगों ने रामकृष्ण आश्रम में भी राजकोट में किया है कि कुछ दिनों से हम लोगों ने जितने हमारे सन्यासी हैं केवल इतने हम लोग रहते हैं, बाहर से किसी को हम आने नहीं देते। गेस्ट हाउस हमारा बंद है, हमारी एक्टिविटी सब सस्पेंड हो गई। जितने हमारे नौकर थे सबको छुट्टी हमने दे दी। हमने कहा कि आपको सैलरी मिलेगी पर आप यहाँ से चले जाओ। जो रेसिडेंशियल जो बाहर बाहर गांव के जो स्टाफ है उन्हीं को केवल हमने रखा है और कोई भी गेट के बाहर नहीं जा सकता और कोई गेट से अंदर नहीं आ सकता।
ये आपको भी अपने घर में करना पड़ेगा कि घर के बाहर कोई जा जा ना पाए और घर के अंदर ना आए। एक बार भी कोई वस्तु या कोई मनुष्य बाहर से अंदर आ गया तो वो वायरस यदि छोड़ देगा तो सब कुछ समाप्त हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग अभी हम लोगों ने बाकी सब तो बंद कर दिया, खाना भी हमने सिंपल कर दिया, पर अभी एक ही बात है कि दूध तो लाना पड़ता है। तो हम लोगों ने यही किया है कि दूध को, जो दूध वाले जो प्लास्टिक के पैकेट है उसको वो गेट के पास रख देता है, उसको छः घंटा तक हम लोग छूते नहीं, बाद में उसमें पानी वगैरह डाल करके फिर उसको छूते हैं। तो इस प्रकार की हम लोगों को कुछ सावधानी बरतनी होगी। कोई कुरियर भी आता है तो हो सके तो कुरियर को, कुरियर वालों को या बाहर के किसी भी आदमी को, स्वीपर को, नौकर को, कुरियर को, किसी को आने न दे, और हो सके ये सब टाल दे। और ये फिर भी यदि कुरियर का कोई आइटम दे जाता है उसको बोलिए कि आप गेट के भीतर में, गेट से बाहर से अंदर डाल दो, और फिर हम उसको पहले छः आठ घंटा नहीं छुएंगे, तो तब तक में वो वायरस जब मर जाएगा उसके बाद हम छुएंगे, और छुए भी तो तुरंत हम लोग साबुन से हाथ धो करके उसको स्टरलाइज कर लेंगे। ये सब कुछ सावधानी हम लोग अवश्य बरतनी चाहिए और इसको हम लोग जो संकट का हमको सामना हमको करना ही होगा। तो अब कई लोग तनाव में आ गए हैं, 21 दिन तक हमको घर में रहना पड़ेगा, हमारे बिजनेस का क्या होगा, हमारे इनकम का क्या होगा। खास करके जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उन लोगों के लिए तो बड़ी चिंता का विषय, पर हमें पूरा विश्वास है कि इस भारत सरकार संवेदनशील है और कुछ न कुछ इन लोगों के लिए करेगी। और कई सेवाभावी संस्थाएं जैसे हम लोग भी रामकृष्ण मिशन के द्वारा हम लोगों ने आ, सरकार को कह दिया है कि कोई कभी भी हमारी आवश्यकता पड़े तो हम लोग कोई भी विपत्ति आती है देश में, चाहे वो गुजरात का भूकंप हो या फिर लातूर का भूकंप हो या फिर कोई फ्लड हो या सुनामी हो, कोई भी हो, कोई भी आफत होती है तो हम लोग उसमें अपना राहत कार्य करते हैं, अवश्य करते हैं। इस बार भी कुछ भी हमारे पास जो सेवा के लिए हमने कह के रखा है, फूड पैकेट, फूड पैकेट देना हो जिन दर्दियों को क्वारंटाइन किया गया है उनके लिए, या जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए हैं, जो जिनकी खुद की कुछ इनकम है ही नहीं, रोज़ के रोज़ कमाते हैं खाते हैं, वो लोग क्या खाएंगे, वो तो घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तो उनको घर में भोजन पहुंचाने की व्यवस्था के बारे में सोचा जा रहा है, तो उसमें भी हम लोग पूरा सहकार सरकार को देंगे। इसलिए चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, हम लोग परिस्थिति को अच्छी तरह से डट करके मुकाबला करेंगे। और ये जो तनाव आया है तो तनाव को रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, चिंता करने से फ़ायदा नहीं है। समस्या होती है तो उस पर चिंतन अवश्य करें, चिंता करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि चिंता हमें हमें उसके उसका समाधान नहीं दे सकता, वो समस्या को और भी आगे बढ़ा देता है। जैसे बताया था पहले कि एक प्लेग की देवी जा रही थी, किसी ने पूछा कहाँ जा रही, तो मैं बगदाद जा रही हूँ। क्यों? ना मुझे पंद्रह हज़ार लोगों को मार डालना है। और फिर वापस जब लौटी थे तो बोले कि तुमने कहा था पंद्रह हज़ार को मार डालेगी और तुमने तो एक लाख लोगों को मार डाला, ऐसा हमने सुना। बोले, मैंने पंद्रह हज़ार को डाला, मार डाला था, बाकी पचासी हज़ार तो केवल डर के मारे मर गए। तो हम लोग भी अभी डर के मारे मर रहे हैं, हम लोग चिंता में हैं, चिंता नहीं करनी है, हमें बहादुर होना है, जो संकट आया है उसका बहादुरी पर सामना करना है और इस क्षण, यही मानो इन क्षणों को हमें इस परिवर्तित कर देना है एक अवसर के रूप में। तो कैसे हम इस तनाव का स्ट्रेस मैनेजमेंट करें, ये जो स्ट्रेस आया है उसका कैसे स्ट्रेस मैनेजमेंट करें, ये तनाव का मुकाबला कैसे करें, टेंशन का कैसे मुकाबला करें, अत्यंत संक्षेप में छोटे से कुछ सूत्रों द्वारा मैं बताऊंगा। ये है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट करो, जो है सिचुएशन एक्सेप्ट करो। अभी ये स्थिति आ गई है, परिस्थिति आ गई है, क्यों आई, कहाँ से आई, किसने, कहाँ से वायरस आए, ये सब झंझट में अभी जाने की आवश्यकता नहीं है। पर अभी ये स्थिति ऐसी है कि अत्यंत संक्रामक एक रोग हमारे देश में आ चुका है, हमारे घर में आने की तैयारी कर रहा है, तब हमें घर के दरवाजे बंद कर देने हैं, कोई गेस्ट को नहीं आने देना है, वायरस को भी नहीं आने देना है, किसी अतिथि को भी नहीं आने देना है। चाहे हो सकता है कि कुछ कड़वापन हो, उससे कुछ कड़वापन आ जाए, कुछ लोगों को बुरा भी लगेगा कि भाई हमको आने नहीं दिया, हमारे साथ बात नहीं किया, भले बुरा लगेगा पर हमको निर्दय होना पड़ेगा। यदि हमें सचमुच में हमारे भीतर में अनुकंपा है, करुणा है, लोगों को हमको बचाना है, हमारे देश के करोड़ करोड़ों देशवासियों को यदि बचाना है, यदि हमारे मन में उसके प्रति करुणा है हमारे हृदय में, तो हमें निर्दय होना पड़ेगा, उपाय नहीं है। सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लो और उसके अनुसार बिहेव करो। आपको मालूम होगा इटली में हमने जो सुना, पता नहीं कितना सच है, इटली में किसी एक चाइनीज़ लड़के ने वहाँ पर स्क्वायर में खड़े होकर के एक बोर्ड लगाया कि मैं वायरस नहीं हूँ, क्योंकि सब लोग उसको चाइनीज़ समझ करके उसे घृणा कर रहे थे और इसीलिए उसने ये बोर्ड लगाया कि मैं चाइन मैं वायरस नहीं हूँ, मैं भी मनुष्य हूँ। तब वहाँ के लोगों को बुरा लगा कि देखो इसके साथ इस प्रकार से डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, बुराई, बुरा व्यवहार हो रहा है, तो सब लोगों ने उनको गले लगाया। यहाँ तक कि इटली के मेयर ने भी उसको गले लगाया। बाद में क्या हुआ, बाद में पता चला वो पॉजिटिव निकला। जितने लोगों ने उसको गले लगाया, सैकड़ों लोगों ने, उनको भी पॉजिटिव निकला। फिर उन्होंने जिनको जिनको छुआ उनको पॉजिटिव निकला, उन्होंने जिनको जिनको छुआ उनको पॉजिटिव निकला। ऐसा करते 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 अभी इटली की ये हालत है कि इस best possible medical service, second best possible service जो पूरे वर्ल्ड में होते हुए भी आज उसके पास न डॉक्टर है न नर्स है।
हॉस्पिटल सब भर गई, डॉक्टर लोग दिन रात परिश्रम करते करते थक गए हैं और अभी मर दर्दियों को रास्ते पर छोड़ दिया है। कुछ दिन, दो तीन दिन पहले तक तो मिलिट्री की जो गाड़ियाँ थी वो शव को ले जाती थी, अभी शव को ले जाने के लिए भी गाड़ियाँ नहीं हैं। डेड बॉडीज पड़ी हुई है रास्ते पर, दर्दी पड़े हुए हैं रास्ते पर, हॉस्पिटल सब भर गई है। ऐसी स्थिति क्यों हुई? उस समय यदि निर्दय होते हम लोग, उस समय के लोग वहाँ पर निर्दय होते कि ठीक है उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है, पर इसका मतलब ये थोड़ी कि उसको गले लगाना है, उसको सम्मान दो। पर वो जो निर्दय नहीं हुए, इसलिए हम लोग को भी निर्दय होना है। कोई भी हमारे परिवार का व्यक्ति बाहर नहीं जाना चाहिए, किसी भी हालत में नहीं जाना चाहिए गेट के बाहर। और यदि जाता है तो पूरी जो, जो कुछ भी प्रिकॉशंस लेकर के, ग्लव्स पहन करके, अ, अ, जो कुछ भी, अ, अपने प्रोटेक्शन के बाद जा कर के आएगा, जाएगा, कुछ वस्तु लाएगा, तुरंत उसके बाद में कपड़े वपड़े धोएगा, हाथ, साबुन से हाथ धोएगा, नहाएगा, स्टरलाइज करेगा अपने आप को। ये सब जो हमको पूरी जो सावधानियां बरतनी पड़ेगी। तो ये है accept the situation as it is, जो है उसका स्वीकार कर लो। <coughs> बी है बिहेवियर। तो हमारा बिहेवियर इस समय कैसा होना चाहिए उसके बारे में मैंने बताया। पूरी सावधानी बरतनी है, चिंतित नहीं होना है, पर सावधानी पूरी बरतनी है। स्वास्थ्य के सभी नियमों का पालन करना है। जो कुछ भी स्वास्थ्य विभाग ने, सरकार ने जो कहा है, घर से बाहर मत निकलो, किसी के साथ संपर्क में मत आओ, दूरी बनाए रखो लोगों से, इस प्रकार की जो कुछ भी बातें हैं उसको हम लोगों को उसका पालन करना पड़ेगा। सी है काउंट योर ब्लेसिंग्स। हमारे बहुत सारे हमारे पर आशीर्वाद हैं, ब्लेसिंग्स हैं हमारे पर, पर अभी तो हमको लगता है अभिशाप ही है, ये एक बहुत बड़ा वायरस एक बड़े अभिशाप के रूप में आया है। पर हमारे जीवन में जो कुछ है, जो कुछ भी है, जो हमारे पास है, उसका हम लिस्ट बनाएं। अच्छा, हमको यदि चिंता होती कि हमारे बूढ़े माँ बाप हैं तो उनकी चिंता हो रही है कि उनका क्या होगा, तो उसका पॉजिटिव पक्ष ये है कि आपको माँ बाप है तभी तो चिंता हो रही है, कितने लोग उनके माँ बाप नहीं हैं, तो ये आपका प्लस पॉइंट है, माँ बाप हैं, अब उसकी संभाल रखो, उनको संभाल रखो। तो इसी प्रकार से जो कुछ भी है उसके दो पक्ष रहते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो उसके पॉजिटिव पक्ष को लो कि भाई भले हमारे पास, हमारे पास ये ये चीज़ें नहीं है, पर इसके सामने हमारे पास ये ये चीज़ें हैं। तो अभी मान लो हमारे पास ये हमारे पास इतना है कि अभी तक तो पॉजिटिव कोई हुआ नहीं है, ना हमारे यहाँ से कोई हॉस्पिटल में गया है, अभी तो केवल हमको घर में ही हमको संभाल करके रखना है। तो ठीक है, मेड सर्वेंट नहीं आ रही है, नौकरानी को हमने छुट्टी दे दिया ताकि फिर ये न फैल जाए, तो हमको हाथ से काम करना पड़ता है। तो ये उसका नेगेटिव पक्ष है। पॉजिटिव पक्ष ये है कि भाई हमको एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो हमारा शरीर स्वस्थ नहीं रहेगा। तो एक प्रकार से ये मानो हमको बर्तन मांजेंगे, कपड़ा धोएंगे या जो कुछ भी काम करेंगे अपने हाथ से, झाड़ू पोछा लगाएंगे, तो उससे हमारा स्वास्थ्य ठीक रहेगा। ये उसका पॉजिटिव पक्ष है। तो हर एक का नेगेटिव और पॉजिटिव पक्ष रहता है, उसको हम लोग काउंट your blessings एक लिस्ट बना करके कि अभी जो मुसीबत आई उसके कारण क्या क्या खराबी हुई वो तो हमको मालूम है, उसको तो हम रटते रहते हैं, पर अभी उसके कारण हमारे पास इस वर्तमान परिस्थिति में हमारे क्या क्या पॉइंट्स हैं, पॉजिटिव पॉइंट्स हैं कि अभी तक हमको कम से कम ये चेप नहीं लगाया, अभी तक हमारे पास हमको पॉजिटिव नहीं हुआ है। ये जो कुछ भी हमारे पास पॉइंट्स हैं उसको लिख करके रखें, उसको याद रखें। डी है do your best and leave the rest. Do your best and leave the rest. हम क्या कर सकते हैं, हमसे हो सकता है उतना करें, फिर बाद में तो जो है उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतुर्भू माते संगोस्त अकर्मणि। कर्म में तेरा अधिकार है, फल में तेरा अधिकार नहीं, तू तेरा कर्म कर और फल की चिंता छोड़ दे। ये भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कहा गीता में, उसको हमको उसका पालन करना है। हमने प्रयत्न किया था, हमने टिकट भी बुक कराई थी, हमारा नेशनल सेमिनार था, तैयारी भी की थी, अब वो फ्लाइट भी कैंसिल हो गई, नेशनल सेमिनार भी कैंसिल हो गया, उसको छोड़ो, अभी जो हो गया सो हो गया। अभी हम क्या कर सकते हैं, अभी हम यही कर सकते हैं कि भविष्य में जो होगा उसके लिए तैयारी करो। तो जो कुछ भी है, परीक्षा भी मान लो अभी पोस्टपोन हो गई, ठीक है, बाद में उसके लिए तैयारी कर शुरू कर दो। तो do your, हमसे जितना हो सकता है वर्तमान परिस्थिति में जो जो कुछ भी है उसमें हम लोग जितना कर सकते हैं हमसे मैक्सिमम उतना करेंगे। बाद में होता वही जो मंजूर खुदा होता है। इसका मतलब ये नहीं कि हम नहीं करेंगे, मंजूर खुदा होता है कि मतलब खुदा ही सब कुछ करेगा, नहीं। अंत में जो रिजल्ट होगा वो जो एक यूनिवर्सल इंटेलिजेंस, ईश्वर बोलिए, यूनिवर्सल इंटेलिजेंस बोलिए या जगदम्बा बोलिए, जो एक महान शक्ति, उसके द्वारा जो अंत में जो होगा उसको हम लोग एक्सेप्ट कर लेना है। उसके पहले हमको do your best करना है, हमसे जो इतना अधिक हो सके। E is enjoy the game of life. ये है enjoy the game of life. ये एक गेम है, लाइफ भी एक गेम है, और ये जो जीवन है उसके दो पक्ष हैं, जीवन और मृत्यु। एक सिक्के के दो पहलू हैं, जीवन और मृत्यु नाम का जो खेल है वो चल रहा है, ये दोनों एक साथ होते हैं। जिसका जीवन, जिसको जन्म हुआ उसका मृत्यु निश्चित है, और जिसका मृत्यु हुआ उसका जन्म निश्चित है। जाता सी ध्रुव मृत्यु ध्रुवम जन्म मृतस्य च तस्माद परिहार्यर्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। हे अर्जुन, चिंता मत कर। क्यों? तुमको यदि ये चिंता है कि मैं मर जाऊंगा तो क्या होगा, तो उसकी चिंता मत कर। क्यों? आज तक एक भी ऐसा मनुष्य नहीं है जो पैदा हुआ हो, जिसका जन्म हो, उसको मरा नहीं हो। और दूसरी बात है, जो मरा है उसका भी जन्म निश्चित है। तो इसलिए तू चिंता मत करो, न तुम शोचितुमर्हसि। चिंता करने की बात नहीं है, जीवन मृत्यु का एक खेल है, उस खेल को देखो और उसको एंजॉय करो, जितना हो सके अच्छी से अच्छी तरह उसको खेलने का प्रयत्न करो। पर याद रखना है, मृत्यु अवश्यंभावी है, उसको कोई दूर नहीं कर सकता। सबसे ज़्यादा कोई निश्चित वस्तु है वह मृत्यु, और सबसे ज़्यादा अनिश्चित वस्तु है मृत्यु का समय। इसलिए हमें तैयार रहना है मृत्यु के लिए और अच्छी से अच्छी तरह हमको अपना खेल खेलना है। जब तक हमारा जीवन है हम अच्छी तरह खेलें, और हमारी मृत्यु भी हमारे लिए वरदान स्वरूप हो तभी हो सकता है जब हम ये जानें कि हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, उसके लिए हमको प्रयत्न भी करना है। ये ऐसा अवसर है जब हम बरबस ही अपने आप हमको मानो ये एक अवसर दिया गया है कि हम सोचें कि हमारे जीवन का लक्ष्य क्या है, मनुष्य जीवन का लक्ष्य क्या है। जब तू आया जगत में जग हंसे तू रोए, ऐसी करनी कर चलो मरते समय तुम हंसो जग रोए। तो मरते समय हंसते हंसते हम यदि शरीर छोड़ सकें तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। ये तभी हो सकता है जब हम अच्छे कर्म करेंगे, जब तक हम जिंदा हैं, और मृत्यु के लिए अपने आप को तैयार रखेंगे। मृत्यु कभी भी आ सकती है, कहीं से भी आ सकती है, किसी भी प्रकार से आ सकती है। ऐसा नहीं कि मान लो अभी अभी हम पॉजिटिव नहीं हुए, अभी मान लो हमने ये वायरस को हमने धोखा दे दिया और वायरस से हम नहीं मरे, तो दूसरा वायरस नहीं आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। वायरस के कारण ही मरेंगे ऐसी भी कोई गारंटी नहीं है। एक्सीडेंट भी हो सकता है, किसी भी प्रकार से मृत्यु हो सकती है, हार्ट फेल हो सकता है, हजारों प्रकार से मृत्यु हो सकती है और किसी की भी मृत्यु कभी भी हो सकती है। ये मृत्यु और जीवन मृत्यु का एक खेल है, जीवन मृत्यु का एक खेल है, उसको हमको स्वीकार करना पड़ेगा। Enjoy the game of life. और एफ, फेस द ब्रूट्स, पशुओं का सामना करो, कठिनाइयों का सामना करो। <clears throat> स्वामी विवेकानंद जब अमेरिका जाने के पहले परिव्राजक रूप में घूम रहे थे, तो घूमते घूमते वाराणसी पहुंचे। वाराणसी में दुर्गा देवी के मंदिर से जब निकल रहे थे तो कुछ बड़े बड़े बंदर, काले मुंह वाले, जिसको हम लोग हनुमान बोलते हैं, ये उनके पीछे पड़ गए। अब स्वामी जी तो डर गए, बड़े बड़े बंदर इतने सारे स्वामी जी के पीछे पड़ गए और स्वामी जी दौड़े। अब आगे स्वामी जी दौड़ रहे हैं और पीछे बंदर दौड़ रहे हैं, स्वामी विवेकानंद जी दौड़ रहे हैं, पीछे बंदर दौड़ रहे हैं। अब एक तरफ तालाब था, दूसरी तरफ दीवार थी, इसलिए और कहीं जा नहीं सकते थे। दौड़ते दौड़ते स्वामी जी थक गए। अब क्या किया जाए? तभी उनको एक वृद्ध सन्यासी की आवाज आई, डरो मत, बंदर का सामना करो। जब ये उन्होंने सुना तो स्वामी जी थम गए और पीछे उन्होंने अपना सिर घुमाया और उनके हाथ में लाठी थी, उसको घुमाया, सब बंदर भाग गए। बाद में उन्होंने अमेरिका के अपने भाषण में कहा था, That day I learnt one of the greatest lessons of my life. उस दिन मैंने अपने जीवन का एक बहुत बड़ा पाठ सीखा। क्या सीखा?
फेस द ब्रूट्स, पशुओं का सामना करो, बंदरों का सामना करो। तुम डरोगे तो बंदर तुम्हारे पीछे पीछे जाएँगे, पर जब तुम सामना करोगे बहादुरी पूर्वक तो बंदर भाग जाएँगे। उसी प्रकार से हमारे जीवन में कठिनाइयाँ आएगी। यदि हम डरते हैं, चिंतित हो जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं, तो ये हम पर और भी हावी हो जाएगी। पर यदि हम डटकर मुकाबला करेंगे, जो है बहादुरी पूर्वक यदि सामना करेंगे, तो ये कठिनाइयाँ दूर हो जाएगी, कठिनाइयाँ भग जाएगी। तो ये हमको करना है। और जो कुछ भी हमारे सामने क्राइसिस आई है, जो संकट आया है, convert them into a challenge and challenge and and convert the challenge into an opportunity. ये है उसका फेस कैसे करें, फेस कैसे करें, कठिनाइयों को कैसे सामना करें कि उनको कठिनाइयों के समान न लें, उनको अपॉर्चुनिटी के समान लें। एक अवसर है आगे बढ़ने का, अवसर है और भी आगे ऊँचे बजाने का, एक अवसर है चैलेंज, उसको चैलेंज के रूप में लें। एग्जामिनेशन एक चैलेंज है। परीक्षा से हम डर जाते हैं, परीक्षा नहीं देते हैं तो नहीं देते हैं तो हो गया, जहाँ थे वहीं रहेंगे। पर यदि डर को तिलांजलि दे करके, भयभीत ना होकर के हम परीक्षा देते हैं तो हमको ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट मिलता है। फिर और आगे बढ़ते हैं, दूसरी चैलेंज आती है पोस्ट ग्रेजुएशन की, उसको हमने पार कर लिया तो दूसरा सर्टिफिकेट मिलता है पोस्ट ग्रेजुएशन का। तो हमारे जीवन में भी इस प्रकार से कई डिग्रीज, कई सर्टिफिकेट्स मिलते रहते हैं। जैसे जैसे हम कठिनाइयाँ पार करेंगे, ये इसके हम लोग और आगे बढ़ते जाएँगे। तो इसलिए जब कठिनाई आती है तो हम ये समझते हैं कि भाई ये स्ट्रगल, ये स्ट्रगल हमको और भी उन्नत करेगा, हमको और महान बनाएगा। कई युवक लोग हमको जब मिलते हैं तो प्रश्न पूछते हैं, मेरे जीवन में इतनी कठिनाइयाँ क्यों भगवान ने भेजी, मेरे जीवन में इतना क्या संघर्ष भेजा। तो मैं उनको पूछता हूँ, अच्छा तुम एक बात बताओ, तुम ऑर्डिनरी बनना चाहते हो कि एक्स्ट्रॉर्डिनरी बनना चाहते हो? बोले हम तो एक्स्ट्रॉर्डिनरी बनना चाहते हैं। तो मैंने कहा फिर सुन लो, एक प्रिंसिपल सुन लो, एक सिद्धांत ऐसा है कि if you are ordinary you will have to face ordinary struggle, if you are extraordinary you will have to face extraordinary struggle. यदि आप सामान्य हैं तो आपको सामान्य संघर्ष पार करना पड़ेगा, यदि आप असामान्य, अति सामान्य हैं, एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैं, तो आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिफिकल्टीज आएगी, एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्ट्रगल आएगा। तो आप हमको बताओ कि अब आप ऑर्डिनरी बनना चाहते हो ना एक्स्ट्राऑर्डिनरी, ना हम एक्स्ट्राऑर्डिनरी, तो फिर एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्ट्रगल के लिए तैयार रहो। इसीलिए स्वामी विवेकानंद ने कहा, the greater the struggle the greater the person who comes out of it. जितना जीवन में संघर्ष होगा उतना ही मनुष्य और महान बनेगा जब उस संघर्ष को पार कर लेगा बहादुरी पूर्वक। तो हमको बहादुरी पूर्वक ये सब संकट को हमें सामना करना पड़ेगा। चिंता नहीं करनी है, चिंतन अवश्य करना है, पैनिक ही नहीं होना है, भयभीत नहीं होना है, पर सावधानी अवश्य बरतनी है। ये संकट भी चला जाएगा, this to shall pass, ये भी चला जाएगा। It is a question of time. हो सकता है विथ ऑल पॉसिबिलिटी इक्कीस दिन में यदि ये ब्रेक हो जाता है साइकिल, ऐसा भी हो सकता है कि हम इस संकट से बाहर निकल जाएँगे। बाकी देशों ने जितनी कीमत चुकाई उसे बहुत कम कीमत में शायद हम उसको पार कर लेंगे, ऐसी पूरी संभावना है। इसलिए let us hope for the best, try our best कि हमको जितना हो सके हम सावधानी बरतें, हम असावधान ना हो जाएँ, परंतु साथ साथ में भयभीत भी न हो और कठिनाई कठिनाइयों का अच्छी बहादुरी पर हम लोग सामना करें। सबसे बड़ी बात है, ये एक हमको एक अपॉर्चुनिटी मिली है, एक अवसर मिला है। अभी तक हमको जब कहा जाता था कि भाई ये दुर्गा सप्तशती का पाठ करो, ये चैत्र नवरात्रि आज से शुरू हो गई, तो हम लोग ऑफिस में जाते थे, स्कूल कॉलेज में जाते थे, समय कहाँ है कि हम दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, समय कहाँ है हम स्तोत्र का पाठ करें, समय कहाँ है मंत्र का जाप करें। अब ये ऐसा अवसर आ गया कि चैत्र महा ये चैत्र महापर्व शुरू हुआ आज से, और आज ही से ये लॉकडाउन शुरू हो गया। एक इतना अद्भुत संयोग है। तो आज से नौ दिन तक तो हम लोग पूरा बिजी हो जाएँगे, ये हो सकते हैं। नवरात्रि है, नवरात्रि में अधिक से अधिक हम मंत्र का जाप करें, अधिक से अधिक दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, देवी स्तुति करें, मंत्र का जाप करें, प्रार्थना करें, कीर्तन करें, भजन करें, अच्छी किताबें पढ़ें। हमको कहा जाता था अच्छी किताबें पढ़ने के लिए, तो हम कहते थे हमारे पास समय नहीं है। भागवत, रामायण, महाभारत, गीता, दुर्गा सप्तशती, कितने अच्छे अच्छे ग्रंथ हैं, उनको पढ़ने का हमारे पास समय नहीं था। चलो अब समय दे दिया आपको, इक्कीस दिन तक समय ही समय है, वहीं बाहर जाना ही नहीं है, नो अदर कमिटमेंट, ऑफिस का कोई काम नहीं, वो जितना ऑनलाइन होगा होगा आप कर सक, कर सकते। कोई कोई ऑनलाइन करते हैं तो कोई बात नहीं, ऑनलाइन आप काम कर लीजिए। ऑनलाइन स्टडी भी शुरू हो गई है, ठीक है, ऑनलाइन शुरू कर दीजिए। कुछ नई बातें आपको सीखनी है, अभी हॉबी आपकी है उसको भी आप सीख लीजिए। अभी तक पेंटिंग नहीं कर पाते थे, करना सीख लो। अभी कुकिंग नहीं आता था तो पत्नी के पास से सीख लो, पत्नी को कंप्यूटर नहीं आता था पतिदेव के पास से कंप्यूटर सीख लो। ये सब बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, पर सबसे बड़ी बात है इसका अधिक से अधिक समय जो यूटिलाइजेशन करना है ये इक्कीस दिनों का, ये है हमारी स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के लिए। विशेष करके जो लोग साधक हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। श्री रामकृष्ण कहा करते थे, यदि हमें आध्यात्मिक साधना में आगे बढ़ना है तो हमें एकांतवास करना चाहिए। तो कितने महीने के लिए? तो छः महीने के लिए, एक साल के लिए। फिर रामकृष्ण देव ने देखा भक्तों का चेहरा देख करके तो बहुत हो जाता है उनके लिए, अरे ठीक है कोई बात नहीं, तीन महीना करो, दो महीना करो, अरे एक महीना करो।
तो अभी तो एक महीना भी नहीं, केवल 21 दिन का हमको एकांतवास करना है। वो भी एकांतवास में, सचमुच में जो एकांतवास है उसमें तो परिवार से दूर जाने की बात है, पर ये एक ऐसा अद्भुत एकांतवास है जहां आपको परिवारजनों के साथ रहना है और साथ में मिलकर के, ऐसा कहा जाता है परिवार में शांति लाने का, परिवार में जो वातावरण पैदा करने का सर्वश्रेष्ठ उपाय है praying together, eating together, praying together and mixing together. एक साथ यदि हम प्रार्थना करते हैं और एक साथ खाते हैं तो उस पहले समय ऐसा कई कई परिवार में होता है कि साथ में नहीं हो पाता था। अभी 21 दिन तक आप साथ में भोजन करें, साथ में प्रार्थना करें, उससे हमारे मन के मन में जो कुछ भी एक दूसरे के प्रति जो भावना है वो परिष्कृत हो जाएगी। एक दूसरे के प्रति कुछ मान लो पूर्वग्रह हैं वो भी निकल जाएंगे, कम्युनिकेशन अच्छा हो जाएगा। कई बार हमको बच्चे बोलते हैं कि हमको घर में कोई समझना नहीं चाहता, समझते भी नहीं है, समझना चाहते भी नहीं है। तो ये अवसर है जब कम्युनिकेशन गैप दूर हो सकती है, जनरेशन गैप दूर हो सकती है बाय प्रॉपर कम्युनिकेशन। बच्चों के साथ बैठ करके, माता पिता के साथ बैठ करके, दादा दादी के साथ बैठ करके, सारा परिवार बैठ करके ये कर सकता है। तो हम इस आ, संकट का मुकाबला कैसे करेंगे, इसको एक अपॉर्चुनिटी के रूप में लेंगे। एक महान अवसर है जब हम अपनी आध्यात्मिक साधना में आगे बढ़ सकते हैं। हमने मनुष्य जीवन का लक्ष्य जो है, मनुष्य जीवन का लक्ष्य है एसक्यू को प्राप्त करना, स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस को प्राप्त करना, उस परम सत्य का सच्चिदानंद का प्राप्त की प्राप्ति करना, जो हमारे मन के भीतर में सच्चिदानंद स्वरूप जो आत्मा है उसका साक्षात्कार करना। शाश्वत सुख और शाश्वत शांति का स्रोत हम सबके भीतर में है, पर हम लोग बाहर ढूंढते हैं, इसीलिए हमको मिलता नहीं है। नित्यो नित्यानाम चेतनश्चेतनानाम एको बहुनाम यो विदधाति कामान तम आत्मस्थम येनु पश्यन्ति धीरा तेषाम शांति शाश्वती नेतरेशाम। कठोपनिषद की बात है। नित्य आत्मा के भीतर में नित्य परमात्मा है, चैतन्य तत्व के भीतर में दूसरा चैतन्य परम चैतन्य तत्व है जो सारे संसार को चलाता है। उसकी शरण में जाने से हम सभी प्रकार के दुखों से हमारी निवृत्ति होती है। तेषाम शांति शाश्वती नेतराशाम। किसको ये शाश्वत शांति प्राप्त होती है? जो इस परमात्मा की शरण में जाता है। और यही बात गीता में भी कहा, गीता में भी कही गई, अर्जुन को श्री कृष्ण भगवान ने कही, सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम व्रज अहम त्वा सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। चिंता मत कर, मैं तुझे सभी पापों से दूर, तुझे दूर कर दूंगा, तू मेरी शरण में आ जा। तो यह ईश्वर की शरण में यदि हम जाते हैं, महामाया की शरण में हम जाते हैं, महामाया की शरण में जाते हैं, शरणागतो हम शरणागतो हम शरणागतो हम, बस यही हमारे पास एकमात्र मार्ग है। इस परिस्थिति में हम ईश्वर के शरण में जाएं, उनसे प्रार्थना करें, प्रभु हमें पता नहीं ये क्यों ऐसा संकट आया है, सारे विश्व के लोगों के लोगों का दुख दूर करो, सारे विश्व का कल्याण करो, सारे विश्व के लोगों को स्वस्थ बनाओ, सारे विश्व के लोगों को सुखी बनाओ। ऐसी प्रार्थना हम दिन रात करेंगे। जितना हो सके समय का सदुपयोग करेंगे। मात्र 21 दिन ही हमको मिले हैं ये हमारी आध्यात्मिक साधना के लिए, जबकि हम सभी प्रकार के कर्तव्य से दूर हैं। तब अधिक से अधिक समय प्रार्थना में बिताएं। प्रार्थना से चक जाएं तो फिर भजन सुने, भजन करें, कीर्तन करें, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ें, सदग्रंथों का अध्ययन करें, स्वाध्याय करें। इस प्रकार से हमारा अधिक से अधिक समय हम यदि साधना में बिताते हैं तो हमारे 21 दिन का जो यह घरवास है, घर का निवास है, वो उससे डबल फायदा होगा। हम बाहर नहीं निकलेंगे तो हमारा गेट बंद रहेगा, तो न तो वो कोरोना वायरस भीतर आ सकेगा, न हम उसको इनवाइट करने के लिए बाहर जा सकेंगे। तो कोरोना वायरस से भी रक्षा हो जाएगी और हमारी आध्यात्मिक प्रगति भी होगी। तो अंत में ईश्वर के चरणों में यही प्रार्थना करते हैं, सारे विश्व का कल्याण हो। विशेष करके जो लोग अभी लगे हुए हैं इस महान युद्ध में, इस कोरोना वायरस के सामने जो युद्ध चल रहा है सारे मानव जाति की ओर से, उसमें जितने लोग इसमें अपनी सेवाएं दे रहे हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हो, पैरामेडिकल स्टाफ हो, पुलिसकर्मी हो, सरकारी ऑफिसर्स हो, जो उन सब के लिए भी हम विशेष प्रार्थना करें और सारे विश्व के कल्याण के लिए प्रार्थना करें। ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम शांति शांति शांति।